न्यूड लाइव राजस्तान पर इस वक्त की बड़ी खगर आ रही है जैपूर के खातिपुरा से खातिपुरा में लगी भीशन आग, कई किरोमिटर दूर तक नजर आया काला धुआ चोटवाणा खातिपुरा इस चित एक मैरिज गारन में गुर्वार शाम भीशन आग लग गई, आग पर आज़दर जिंदम कलोने लगबग देट घंटे में काबू पाया आग लगने के कारणों का अभी पता नहीं चल सका, नहीं लोगों ने घरी आबादी के बीच मैरिज गारन को लेकर विरोत करना शुरू कर दिया आग के कारणों का अभी पता नहीं चल सका है जानकारी यानुसर जोट वाड़ा खाती पुरा पुलिया के नीचे इस्तित तारा नगर में गणेश वाटी का मैरेज गारल में बुद्वार शाम सवाब पांच बजे आग लग गई आग ने कुछी देर में विक्राल रूप ले लिया आग की लपटे कई किलोमेटर दूर तक नजर आ रही थी सूशना पर पहुंची दमकल ने आग पर काबू पाने की कोशिश की लेकिन आग कुछी देर में विक्राल रूप ले चुकी थी जिसके चलते दमकल कर्मियों को भी काफी परिशानी का सामना करना पड़ा बात में आदा दर्जल से अधिक दमकलों ने आग पर करिब डेड़ गंटे के बाद काबू पाया दूर तक दिखा काला दुआँ आग का दूआ आस्मान में काफी दूर तक नजर आ रहा था चारों तरफ आग का काला दूआ फैल गया जिससे लोगों को सांस लेने में काफी परिशानी का सामना करना पड़ा वही कई लोगों के आँखों में जलन की बिसमत्यास सामने आई है आबादी के बीश में है मेरिज गारण वही आख की घटना के बाद लोगों ने मेरिज गारण का विरोश रूप कर दिया आसपास के लोगों को कहना था कि आबादी के बीश में मेरिज गारण बना हुआ है जिससे यहां आये दिन काफी फरेशानी का सामना करना पड़ता है इसके लिए कई बार शिकायत भी की गई थी एक महीने में यह दूसरी खट्टा गौरतलब है कि 12 सितंबर को दादी का फार्टक के नजदी रिहाईशी शेत्र नारायन नगर में टेंट गोदाम में आग लगी थी इस आग ने लगवक चार-पाँच घरों को भी चपेट में ले लिया था जिससे शेत्र में काफी दैशत फैल गई थी इस आग को बुजाने में करीब 20 दमकल लगाई गई थी झाल